आज मैं बनाओंगी आलो मुंग्रे की रेसिपी उसकी लिए मैं यहाँ पर तीन पाउफ मुंग्रे यूज़ कर रहे हूँ दो मीडियम साइज के अलू आज वाफ टेबल स्पून सुरक मिप्च आफ टेबल स्पून नमक पीर खुष रदी मन टेबल स्पून अद्रक रसन का पेस्ट आदे से जादा का कुपिंग ओए छे अनध नहीं मिप्च एक बड़े साइज का टॉमाटर एक बड़े साइज की प प्रूम अंदर कुकी को एलेट करूँगी रखी होती है तो कुकी को एलेट करूँगी प्याद करने के बाद मैं इस अच्छे से भूलतों होगी प्यास का कलर हमें लाइट ब्राउन करने प्यास का कलर में लाइट ब्राउन कर लिए अब मैं इसके इंदर दुस्रे मिसाले आइट करूँगी अब दर कलसुन का पेस्ट प्यास का यह प्याम मच्ण कर दूंड प्यास को सबस्क्रोपिक समयाल में आइट है ओल बड़ायओ को अब बराउन का नादас क तर देघ 수가 वाधा हैं Зंद्ध्तित प्याइट therapist कि यह सब्सक्राइब करने के बार इसमें आदी टेली पानिया करूंगी मुष्ट करके अब मैं इसे कवर करकर दूंगी मुसाला गल्ले के लिए पांच मेंट के लिए मैंने मुसाले को लो फ्लेम पे रख दिया था गल्ले के लिए यह त्यार है अब मैं इसके अंदर आलू मुग्रे अट कर दूंगी कर दो लिए त्यार है नहीं पाले में इसके लिए कर लो दूंगी अच्छे इसे मैंने मिक्स कर लिया है अब साथ ही मैं इसके अदर अलुएट कर दूंगी अलुएट करने के बाद इसे इसे मिक्स कर लेंगे और इसे में लोग फ्लेम पे पकने के लिए रख दूंगे 25 मिंट के बाद मैं पहले आपको दिखाया था यह बन के त्यार थी लेकिन आलु को बलने में टाइम था फंद्रा मिंट मैं इसे मजीद लोग फ्लेम पे बखने के लिए रख दिया था यानिकि टोटल 15 मिनट में यह सबजी बनके त्यार है अब हम इसके इसे फ्लेम बन कर दे आलोम उंगरों की डिश बन की त्यार है यह बहुत ही मज़े की डिश है आप इसे ट्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और रेलिटीव के साथ मेरी रेसिपी को शेयर करें और अगर आपको पैसंद आए तो मेरी वीडियो का लाइक करें इसको शेयर करें और मेरी चैनल को करें और आपको शेयर करें ऑगदया है यह बहुत है करें यहाँ करें और मेरी चैनल की पोलि रहँ है आप